नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। ये एक क्विक वीडियो है, इसमें फंडामेंटल राइट का पूरा रिवीजन करेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट fact आते हैं यूपीएससी, स्टेट पीसीएस या किसी भी एग्जाम में फंडामेंटल राइट से रिलेटेड, वो सारे इसमें हम बताएंगे आपको। सिक्स्थ एडिशन का बाकी डिटेल्ड वीडियो के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट जो है रिफर कर सकते हैं। सिक्स्थ एडिशन हम फिर से चालू करेंगे, अभी फिफ्थ एडिशन वाला है और प्लस डिटेल्ड पीडीएफ जो वीडियोज हैं उसमें, ठीक है। सिक्स्थ एडिशन का फिर से चालू करेंगे। फंडामेंटल राइट की बात करें अगर आप, तो fundamental right originally indian constitution में कितने थे? सात थे, सात, सात थे, एक को हटा दिया गया था। वो कौन सा था? वो था राइट टू प्रॉपर्टी। उसको चवालीसवां जो संशोधन हुआ था 1978 में, उसके से हटा दिया गया था। तो अभी राइट टू प्रॉपर्टी क्या है? अभी राइट टू प्रॉपर्टी एक लीगल राइट है, ठीक है, लीगल राइट है 301 के तहत, तीन आर्टिकल 301 के तहत पार्ट ये किसमें है? 12 नंबर पे है ये, ठीक है। देखिए हिंदी इंग्लिश मत करिएगा, सब कुछ हिंदी इंग्लिश दोनों में बाइलिंगुअल मैं दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अभी ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो गई। तो इस समय कितने बचे हमारे पास राइट फंडामेंटल? 6 राइट बचे हैं सिर्फ। एक हो गया राइट टू इक्वालिटी, ये देखिए इसमें लिखा हुआ है समता का अधिकार, सब आगे हिंदी में लिखा हुआ है। राइट टू इक्वालिटी आर्टिकल 14 से 18, राइट टू फ्रीडम आपका 19 से 22 हो गया, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन 23-24 हो गया, फ्रीडम ऑफ रिलीजन वाला 25 से 28, और कल्चरल और एजुकेशन राइट जो हो गए 29 से 30 हो गए। राइट टू प्रॉपर्टी जो है अब ये हट गया है, ठीक है, अब इसको हटा दिया गया। आर्टिकल 31 में था पहले, अब ये 301 के तहत है, ठीक है, अब सिर्फ 6 बचे हुए हैं। और लास्ट में इन सारे राइट को क्लेम करने का भी एक फंडामेंटल राइट है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, मतलब आपका अगर कोई भी फंडामेंटल राइट ऊपर में से 5 का वायलेट होता है तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। इन सारे राइट को इन्फोर्स कराने के लिए high court भी जाया जा सकता है और सुप्रीम कोर्ट भी जाया जा सकता है, रिट इशू होता है। चलिए और इसमें आगे देखते हैं, इसमें सिर्फ इसमें मेन मेन fact बता रहा हूँ मैं। और ये अब अभी जो है ये पॉलिटी लिस्टिंग का पार्ट है, ये आपको मिलेगा, सब कुछ हमने बाइलिंगुअल किया है इसमें, ठीक है। अभी देखिए ये सबसे पहला वाला राइट कौन सा है, ये है राइट टू इक्वलिटी। ये बीच बीच में मैंने इन्फॉर्मेशन दी है, एक फिलर्स टाइप की है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं इसलिए दी है। देखिए आर्टिकल मैं आपको सिर्फ मेन मेन चीज़ें बता रहा हूँ। आर्टिकल 14 का क्या मतलब है, अनुच्छेद 14 क्या है कि भैया ये इक्वालिटी बिफोर और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। अभी सिर्फ इतना समझिए, डिटेल्ड वाला जो है वीडियो आप देख सकते हैं लिस्ट से, या फिर सिक्स्थ एडिशन वाले से हम लोग चालू करेंगे। तो विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण। तो 14 आर्टिकल क्या है कि सभी लोग लॉ के लिए बराबर है, सिंपल बात ये, ठीक है, सभी लोग लॉ के लिए बराबर है, वही है 14 आर्टिकल। 15 वाला आर्टिकल क्या है कि भैया किसी के साथ भी भेदभाव नहीं होगा, ठीक है, प्रोहिबिशन है ये डिस्क्रिमिनेशन का, किस किस ग्राउंड पे, रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ पे, ठीक है। ये अनुच्छेद 15 में लिखा हुआ है कि धर्म, मूल, वंश, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रसिद्ध, प्रतिषेध है। अच्छा एक चीज और है, फंडामेंटल राइट जितने भी हैं सब में कुछ कुछ एक्सेप्शन जरूर हैं, ऐसा नहीं कि एब्सोल्यूट नहीं होते हैं ये, ठीक है, इसमें एक्सेप्शन होते हैं, डिटेल में हम लोग देखेंगे, अभी बस इतना समझिए। चौदह वाला क्या है कि न्याय के समक्ष जो है समता है सबकी, और पंद्रह वाला क्या है कि भैया किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा। सोलह वाला क्या है कि जो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट होता है, जो सरकारी नौकरी होती है, उसमें किसी के साथ जो है दुबाती नहीं करी जाएगी, सबको इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी मिलेगी। ठीक है, हालांकि सब में एक्सेप्शन है। तो सोलह वाला क्या कहता है, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। सत्रह वाला क्या है कि अनटचेबिलिटी जो है अबॉलिश कर दी जाएगी और इसका प्रैक्टिस नहीं होगा। ठीक है, अट्ठारह वाला क्या है कि कोई भी अपना आर्टिकल नहीं लगा सकता है, राय बहादुर और ब-, ब-, ये बहादुर वो बहादुर पहले बहुत लोग लगाते थे, अब ये सब बंद कर दिया गया है। ठीक है, अ, जो भी इसमें अगर जो ये जैसे, अ, जो बहुत इंपॉर्टेंट जो प्राइज है, भारत रत्न, पद्मश्री, पद्म विभूषण, ये सब, ये भी कोई सफिक्स और प्रीफिक्स में नहीं लगाया जा सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है। तो समझ गया, पंद्रह सोलह जो है सत्रह अठारह समझ गए ना, चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह। ठीक है, बारह जो होता है स्टेट होता है, स्टेट को डिफाइन करता है, कोई भी पब्लिक अथॉरिटी, चाहे वो इंडिया की हो, चाहे स्टेट की हो, चाहे वो जो है आपकी लोकल हो, इवन प्राइवेट तक, सुप्रीम कोर्ट ने बोला इवन प्राइवेट तक। ठीक है, और ये तेरह वाला ये दूसरा है, और ये चौथा चौदह क्या है कि न्याय के समक्ष समता हो गए। पंद्रह भैया कोई जो है भेदभाव नहीं किया जाएगा रिलीजन और इन सब के आधार पर। सोलह क्या है कि भैया जो सरकारी नौकरी उसमें भी इक्वलिटी रहेगी, एबॉलिशन हो जाएगा सत्रह से, और अट्ठारह में जो है टाइटल वाइटल नहीं लगाएंगे। ये बीच बीच में मैंने कुछ फिलर डाले हैं। देखिए फ-, कौन से ऐसे फंडामेंटल राइट हैं, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि कौन से ऐसे फंडामेंटल राइट हैं जो कि अगर जो है नेशनल इमरजेंसी लग जाए तो कौन कौन से फंडामेंटल राइट को सस्पेंड किया जा सकता है, वो है आर्टिकल बीस और इक्कीस। रट लेना भैया, ये एक एक्सेप्शन है, बार बार आता है। बीस और इक्कीस के अलावा बाकी सारे राइट को सस्पेंड किया जा सकता है, बीस और इक्कीस को नहीं किया जा सकता है। ठीक है, ये अगर नेशनल इमरजेंसी लगेगी तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बीस और इक्कीस को यहाँ पे सस्पेंड नहीं करेंगे, बाकी सबको कर सकते हैं। और जो आर्टिकल नाइनटीन वाला राइट है, जो आर्टिकल नाइनटीन के अंदर छह राइट मिले हुए हैं हमको, वो सस्पेंड हो सकते हैं। वो भी कब हो सकते हैं, सिर्फ वॉर या एक्सटर्नल एग्रेशन हो, मतलब किसी से युद्ध हो जाए तभी आर्टिकल नाइनटीन वाला जो है ये फंडामेंटल राइट है, उसके अंडर में जो छह फ्रीडम हमको मिली हुई है वो, अ, यहाँ पे सस्पेंड हो सकती हैं। समझ गए बात ना। नेशनल इमरजेंसी में बाकी सारे फंडामेंटल राइट आपके हो सकते हैं सस्पेंड, लेकिन वो बीस और इक्कीस नहीं होगा, ध्यान रखना ये। और जो आर्टिकल नाइनटीन वाला है, अगर कोई युद्ध उद्ध हो जाए तभी बस ये वाला सस्पेंड किया जा सकता है। अपने राइट को जरूर पहचानिए, ड्यूटी भी पहचानिए, सब लोग अपनी अपनी ड्यूटी भी करिए और अपने हक की लड़ाई भी करिए। अब देखो ये क्या है, ये फिलर, ये क्या है भैया, ये क्वेश्चन आ चुका है। राइट टू वोट एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, यूपीएससी ने अपनी ऑफिशियल की में माना है, साफ बात। अब आपको मानना हो मानो, वरना जो है आप गलत करके आओ एग्जाम में। फ्रीडम ऑफ प्रेस ये आर्टिकल नाइनटीन के क्लॉज वन में ए के तहत आता है। राइट टू इंफॉर्मेशन भी एक आपका फंडामेंटल राइट है, ध्यान रखिएगा नाइनटीन के क्लॉज वन में।
1976 में राज नारायण वर्सेस जो केस हुआ था उत्तर प्रदेश का, सुप्रीम कोर्ट ने रूल किया था कि right to information fundamental right है आर्टिकल 19 के तहत, ठीक है। तो पहला राइट खत्म हो गया आपका राइट टू इक्वालिटी। दूसरा क्या है, राइट टू फ्रीडम, ये 19 से 22 तक है, स्वतंत्रता का अधिकार। पहले समता लाई जाएगी फिर स्वतंत्रता दी जाएगी। इसमें क्या क्या है, एक आर्टिकल 19 है, इसमें आपको जो है छह फ्रीडम दी गई हैं, छह तरीके के आपके पास अधिकार है, छह अधिकारों की सुरक्षा है। वाक एवं अभिव्यक्ति यानी कि स्पीच और एक्सप्रेशन, ठीक है, और सम्मेलन यानी असेंबली हो गया, आ, आपका एसोसिएशन मतलब संघ हो गया, मतलब आप एसोसिएशन बना सकते हैं, मूवमेंट यानी कि संरक्षण हो गया, संचरण हो गया, और रेसिडेंस की और प्रोफेशन की, ठीक। इसमें भी पहले एक प्रॉपर्टी वाला था, वो हटा दिया गया, ध्यान रखना वो कौन कौन से अमेंडमेंट से हटाया गया अभी बताया मैंने, ठीक है। तो ये हो गया 19 वाला आपका। आ, फिर 20 वाले में क्या है कि आपको कन्विक्शन, बस ए, एक एक वर्ड याद रखो, पूरा याद करने की जरूरत नहीं है। कन्विक्शन अगर आ जाए तो भैया आर्टिकल 20 है, साफ बात समझ रहे हो। कन्विक्शन मतलब आर्टिकल 20, आर्टिकल 21 <coughs> तो जो है सबको पता होता है। सुप्रीम कोर्ट बार बार जो है इसमें नई नई चीजें जोड़ता रहता है, चाहे वो राइट टू प्राइवेसी को जोड़ दिया गया हो, खाने का अधिकार, स्वच्छ हवा का अधिकार। ये 21 आर्टिकल ऐसा है, इतना ज़्यादा इसको एक्सप्लोर किया है सुप्रीम कोर्ट ने, और अभी भी इसमें कई सारा इसको बचा हुआ है। मतलब आप ये समझिए, जो कई बार सोशल एक्टिविस्ट होते हैं उनको कोई और चीज़ नहीं मिलती तो ये वाली चीज़ तो यहाँ पे है ही राइट, क्योंकि प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ और पर्सनल लिबर्टी। अब जीने का अधिकार अगर आप जहाँ पे आ जाए तो वहाँ पे तो सारी चीज़ें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ध्यान रखिएगा। Right to elementary education 21 A है ये, ठीक है, ये 21 ए लिखा हुआ है यहाँ पे, प्रारंभिक शिक्षा अधिकार। अभी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है इसमें जो है स्कीम ही बदल दी गई है। वैसे क्या था आपका, वैसे तो यही था कि भैया 6 से 14 साल तक के जितने भी बच्चे हैं उनको फ्री और कंपलसरी एजुकेशन मिलेगी। ये क्या है, ये उनका फंडामेंटल राइट है। और 0 से 6 साल तक वाला किसके अंडर आएगा, डीपीएसपी के, ठीक है, directive principle of state policy के। लेकिन अब क्या हो गया है, अब तो खेला दूसरा हो गया। अब तो ये अगर आप देखेंगे तो 3 से 18 साल तक के बच्चों के लिए होगा, क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये सब चीज़ें दी हुई हैं। अब देखिए right to elementary education 21 A, इसको कब इंसर्ट किया गया था ये ध्यान रखना, एट्टी सिक्स अमेंडमेंट हुआ था, छियासीवां अमेंडमेंट हुआ था 2002 में, उसके तहत जोड़ा गया था ये आर्टिकल 21 ए, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे right to education, right to education इसका क्या पूरा नाम है, right to right of children to free and compulsory education 2009, ये 2009 का एक्ट है। और फाइनली इसको यहाँ पे इंप्लीमेंट कब किया गया, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ आर्टिकल 21 और ये राइट टू एजुकेशन ये इन्फोर्स कब किया गया, इफेक्टिव कब हुआ, ये 1 अप्रैल 2010 को, ध्यान रखिएगा ये चीज, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देख लिया पूरा राइट टू राइट टू फ्रीडम हो गया ये, ठीक। अब इसमें ये ध्यान रखिएगा 19 वाला वही सब हो गया, छह जो राइट अभी हमने डिस्कस किए हैं। 20 वाला कन्विक्शन से रिलेटेड। एक चीज़ यहाँ पे ऑब्जर्वेशन है, हालांकि इसकी कोई ट्रिक नहीं मिल रही है। कन्विक्शन जो शब्द है उसमें आप देखेंगे तो 10 यहाँ पे अल्फाबेट है, ठीक है, और ये जो आर्टिकल 20 है इसमें 20 है, तो 10 इंटू दो, समझ रहे हो बात। तो ऐसे कुछ करके ट्रिक बना लो आप। मतलब अपराध के दोष सिद्ध के लिए डबल मेहनत लगती है, दुगनी मेहनत लगती है, इस तरह से एक ट्रिक हो सकती है। तो बीस, बीस एक याद रहेगा। देखिए इसमें और डिटेंशन में हमेशा जो है कंफ्यूजन रहता है। डिटेंशन वाला फिर कौन सा हो जाएगा, 22 वाला, ठीक है। बाकी हमने देख ही लिया राइट टू लाइफ और पर्सनल, ये protection of life and personal liberty 21 हो गया, एलिमेंट्री एजुकेशन 21 ए हो गया, 22 वाला कौन सा हो गया, अरेस्ट और डिटेंशन के लिए प्रोटेक्शन मिलती है, ठीक है। कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध के जो है से संरक्षण है ये, ठीक है। तीसरा वाला हमारा फंडामेंटल राइट कौन सा है, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, यानी कि शोषण के विरुद्ध अधिकार। ये 23 और 24 है, ध्यान रखना। 23 वाला किससे रिलेटेड है कि भैया ट्रैफिकिंग नहीं होगी ह्यूमन बीइंग में और फोर्स लेबर नहीं होगा, ठीक है, तो उसके लिए प्रोहिबिशन है ये। और जो अगर आप देखेंगे ये कारखानों आदि में बच्चों के नियोजन का ये जो है प्रतिषेध हो, मतलब यानी कि चिल्ड्रन को एम्प्लॉयमेंट नहीं करना चाहिए, ये 24 में है। तो 23 वाला किससे रिलेटेड है, ट्रैफिकिंग और फोर्स लेबर से, ठीक है। 23 वाला किससे रिलेटेड है, ट्रैफिकिंग और फोर्स लेबर से। 24 वाला किससे रिलेटेड है, चाइल्ड लेबर से, ठीक है। फिर हम देखते हैं चौथा वाला फंडामेंटल राइट, इसमें कौन कौन से, इसमें कितने हैं, इसमें आपका 25, 26, 27, 28 है, चार इसमें आपको दिए गए सब पार्ट हैं इसमें। ये क्या है, right to freedom of religion, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। पहला वाला इसमें से कौन सा है, 25 नंबर का हो गया। ये क्या है, फ्रीडम ऑफ कॉन्साइंस और फ्री प्रोपेशन का है, ठीक है। आप जो है रिलीजन को अपने प्रोपेगेट कर सकते हैं, यानी कि आपका धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता किसमें दी गई है, 25 वाले आर्टिकल में दी गई है। और freedom to manage religious affairs ये किसमें दी गई है, 26 वाले में। 26 वाले में मैनेज कर सकते हो आप, यानी कि धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता किसमें है, 26 वाले में। अच्छा एक चीज और है कि अगर आप ये 27 में चलेंगे तो भैया आपको फ्रीडम है ये किस चीज के लिए कि अगर आप अपने रिलीजन को प्रमोट कर रहे हैं तो टैक्स पेमेंट से आपको यहाँ पे फ्रीडम है, यानी कि किसी धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता, ये किसमें आएगी, 27। 27 मतलब कि आपको टैक्स नहीं देना है फ्रीडम के लिए, जो है आपको ये अपने धर्म के प्रचार प्रसार के लिए टैक्स नहीं देना है, किसमें, 27 में है। टैक्स नहीं देना है किसमें, 27 में। 28 वाला क्या है कि भैया आपको फ्रीडम है किस चीज की कि अगर कोई ऐसा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है जहां पे कोई ऐसा रिलीजियस अगर इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा, मान लीजिए एक कोई जो है अगर आपका एक्स धर्म का कोई स्कूल है और उसमें कुछ वाई धर्म और जेड धर्म वाले भी लोग पढ़ते हैं, ठीक है, तो उसमें अगर एक्स धर्म वालों का कोई जो है फंक्शन हो रहा है, उन्होंने ऐसा कंपलसरी नहीं कर सकते हैं वाई और जेड के लिए, वो चीज़ है। तो किससे आज़ादी है यहाँ पे, किस चीज़ की स्वतंत्रता है कि कुछ शिक्षा शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता दी गई है। किसमें दी गई? अट्ठाईस में। तो धर्म से रिलेटेड कितने हो गए? पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, ध्यान रखना ये। और ये जो उनतीस तीस है ये किससे? माइनॉरिटी से रिलेटेड है। तो पांचवा वाला हमारा फंडामेंटल राइट कौन सा हो गया? कल्चरल और एजुकेशन राइट, यानी कि संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, उनतीस और तीस, ठीक है। उनतीस वाला क्या है कि जो अल्पसंख्यक है उनकी भाषा, लिपि और संस्कृति की सुरक्षा, समझ रहे हो ना आप? ये जो अभी हमने देखे थे पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, वो किसी भी धर्म के लिए हैं, लेकिन ये जो उनतीस तीस है ये माइनॉरिटी के लिए है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, कोई क्वेश्चन जल्दी से, फंडामेंटल राइट जो हमने यहाँ से लिए हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन में, किस देश से लिए हैं? ये बोरोड फीचर है, ये कौन से देश का? <coughs> फिर उनतीस हो गया आपका, तीस क्या हो गया? Right to minorities, right of minorities to establish and administer educational institution, यानी कि शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार है। तीस नंबर का, उनतीस तीस आपका माइनॉरिटी वाला होगा। अल्पसंख्यक जो है भाषा, लिपि और संस्कृति की कैसे करेंगे? उनतीस के तहत। और जो यहाँ पे शिक्षा संस्थानों की यहाँ पे मतलब जो एडुकेशनल इंस्टीट्यूट बनाएंगे वो किसके तहत बनाएंगे? आर्टिकल थर्टी के तहत। ये वाला जो राइट है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक थर्टी वन था, लेकिन वो तो राइट टू प्रॉपर्टी था, उसको तो हटा दिया गया। अभी हमने बताया था आपको राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया। अब वो forty fourth constitutional amendment nineteen seventy act eight के तहत अब वो थ्री हंड्रेड ए आर्टिकल में आता है पार्ट बारह में, ध्यान रखिएगा भैया जी बहनी जी। नेक्स्ट, ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, मतलब आपके पास जो फंडामेंटल राइट हैं उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडी के लिए होता है ये राइट, उनको इंश्योर कराने के लिए होता है राइट कि अगर आपका फंडामेंटल राइट स्टेट ने वायलेट कर दिया या किसी ने वायलेट कर दिया तो आप सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली जा सकते हो, ये ध्यान रखना। यही है आर्टिकल थर्टी टू। इसका मतलब क्या है? Right to move the Supreme Court for the enforcement of fundamental right. Supreme Court क्या जारी करेगा? छह रिट जारी कर सकता है यहाँ पे। एक है हैबियस कॉर्पस, यानी कि टू प्रोड्यूस द बॉडी. मान लीजिए आपको किसी ने अरेस्ट कर लिया तो 24 घंटे के अंदर बॉडी दिखानी पड़ती है, ठीक है। हैबियस कॉर्पस आप लगा के मान लीजिए किसी ने पुलिस थाने में किसी को बंद कर लिया तो आप हैबियस कॉर्पस लगाओगे तो उसको चाहे पुलिस वाला जितना भी हो उसको जाना पड़ेगा, टू हैव द बॉडी होता है ये, ठीक है। मैंडमस मतलब भी कमांड, प्रोहिबिशन मतलब भी प्रोहिबिट, फिर सर्टियोरी मतलब कि वी सर्टिफाई, को वारंटो मतलब व्हाट इज योर अथॉरिटी. क्या ऐसा नहीं कि कोई इतने बड़े ऑफिस पे कोई भी आके कब्जा कर ले, कोई भी एकदम से मंत्री बन जाए, कोई प्रधानमंत्री बन जाए, ठीक है। डिटेल में मैंने सब बताया, रीट्स वाले वीडियो में देख लीजिए। एक चीज ये ध्यान रखिए कि भैया अगर आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हुआ है आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं या high court जा सकते हैं, लेकिन देखिए लिखा हुआ है, अगर आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हुआ है तो जो भी आप एग्रीव्ड पार्टी मतलब जिसका भी हुआ है, या तो high court जा सकते हैं या सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, मतलब कि आप डायरेक्टली भी इस केस में जा सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन ये है समस्या, यहाँ पे सब सुप्रीम कोर्ट ने बोल, बोला है कि भैया अगर मान लीजिए high court के थ्रू मिल रही है तो पहले आप वहीं जाओ, लेकिन आप आ जा सकते हो सुप्रीम कोर्ट भी, ये ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जाना भी हमारा एक फंडामेंटल राइट है। हमारे राइट का किसी ने वायोलेट किया तो हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ये भी हमारा फंडामेंटल राइट। अब ये जल्दी जल्दी देख लेते हैं कि भैया विदेशियों के मूल अधिकार क्या क्या हैं। देखो सिंपल बात है, अगर आपको 12 से लेके अभी तक जो मैंने 32 आर्टिकल बताए उतने याद हैं तो आप आराम से याद कर लीजिए कि सिर्फ सिटीजन को कौन कौन से मिले हैं, वो है 15, 16, 19, 29, 30। 15, 16, 19, 29, 30, ध्यान रखना। अब देखिए इसमें क्या है, 15 वाला तो वही है कि भैया किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा धर्म और जाति वो सब के आधार पर। 16 मतलब पब्लिक इंप्लॉयमेंट वाला भी मैंने बताया था, याद है। 1906 फ्रीडम थी जो, ठीक है। 29 वाला माइनॉरिटी को यहाँ पे, 19 वाला क्या था, माइनॉरिटी की जो लैंग्वेज और उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। 30 वाला माइनॉरिटी अपना एजुकेशन इंस्टीट्यूट कर सकते हैं। अब ये वाला इसीलिए, ये तो सिर्फ सिटीजन को ही होने चाहिए ना। अब देखिए आर्टिकल 15 है, अब ये भेदभाव वाला जो है, अब 16 वाले में मान लीजिए पब्लिक एम्प्लॉयमेंट निकला, इंडिया के लोगों को ही नौकरी नहीं मिल पा रही है, कोई विदेशी आया वो भी मुंह उठा के पहुंच गया, तो ये गलत हो जाएगा ना। 19 वाला जो है freedom of speech and expression, वो जो 6 फ्रीडम थी, माइनॉरिटी 29 30, इसमें देखिए हम अपने जो माइनॉरिटी हम पहले उनको प्रोटेक्ट करेंगे कि हम बाहर के लोगों को माइनॉरिटी, की जो बाहर से लोग आएंगे उनकी माइनॉरिटी को प्रोटेक्ट करेंगे। ये है, ये सिर्फ सिटीजन को है। 15, 16, 19, 29, 30 सिर्फ सिटीजन को है। और 14, 20, 21 और 21 ए और 22 से 28 ये किसको है, ये दोनों को है, सिटीजन और फॉरेनर दोनों को, एक्सेप्ट एनिमी एनिमी मतलब दुश्मन वाले, ये पाकिस्तान और ये बांग्लादेश, ये चाइना, ये सब, ठीक है। तो सिटीजन वाले क्या हो गए, 15, 16, 19, 29, 30, ठीक। और ये वाला कौन सा हो गया आपका, ये 14, 20, 21, 21 वाले दोनों और 22 से 28। 14 वाला मतलब चलो ठीक है, अगर कोई बाहर जाएगा लॉ तो सबके लिए सेम ही होना चाहिए, ठीक। और फिर मैंने बताया आपको 20 वाले में क्या है कि भैया अपराध को सिद्ध करने के लिए दुगनी मेहनत करनी पड़ती है, ध्यान रखना। कन्विक्शन बताया था, कन्विक्शन में कितने वर्ड शब्द हैं, ये अल्फाबेट 10 है, 10 का दूना 20। 21 वाला भैया जो पर्सनल लिबर्टी और वो फ्री, मतलब वही लाइफ और पर्सनल लिबर्टी ये तो रह गई, चलो शिक्षा भी यहाँ पे दे दी जा सकती है। 22 से लेकर 28 तक वो तो सारे वैसे राइट हैं। 22 वाला जैसे हो गया आपका डिटेंशन वाला, ठीक है। 23 वाला हमने याद है फोर्स लेबर और वो जो है ट्रैफिकिंग नहीं होगी। 24 वाला बच्चों को जो है कारखानों में नहीं किया जाएगा। और 25 से 28 तो रिलीजियस वाले हैं। तो ये इस तरह से याद रखिएगा। बाकी आप देख सकते हैं मैंने शॉर्ट में बता दिया, 15, 16, 19, 29, 30। 15 वाला जो है ये सिटीजन को है सिर्फ, और सोलह वाला भी सिटीजन को है, अभी मैंने बताया आपको सारी चीज़ें। उन्नीस वाला सिटीजन को है, उनतीस वाला सिटीजन को है और तीस वाला सिटीजन को है। फिर ये जो दोनों को है सिटीजन और फॉरनर कौन कौन से हैं, चौदह, बीस और इक्कीस दोनों और बाईस से अट्ठाईस। चौदह वाला हो गया इक्वल प्रोटेक्शन वाला, कन्विक्शन वाला हो गया बीस वाला, और जो है इक्कीस वाला तो सबको हो गई ये protection of life and personal liberty. Elementary education का भी चलो सबको दे दिया गया, अब तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इसमें काफ़ी बदलाव हुए हैं। ट्वेंटी टू डिटेंशन वाला भी सबको दे दिया गया, सिटीजन और फॉरनर दोनों को, और तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस ये सारे दे दिए गए हैं। अब देखिए जल्दी से यहाँ पे पूरे आर्टिकल देख लेते हैं, सारे एक से लेके सॉरी बारह से लेके पैंतीस तक के फंडामेंटल राइट वाले, ठीक है। बारह में क्या है, डेफिनेशन ऑफ स्टेट है, स्टेट कुछ भी हो सकता है, इंडिया की कोई अथॉरिटी, स्टेट गवर्नमेंट की authority, local authority, even private authority भी हो सकती है, ध्यान रखना। आर्टिकल तेरह में क्या लिखा हुआ है कि जो भी लॉ जो है यहाँ, मतलब कुल मिला के जो भी लॉ ऐसे होंगे जो इनकंसिस्टेंट होंगे या फिर डेरोगेटरी होंगे फंडामेंटल राइट के लिए, उनको वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा, उनको खत्म कर दिया जाएगा। सिंपल बात ही होती है सिंपल भाषा में, लॉ इनकंसिस्टेंट विद इन और in derogation of fundamental right, ठीक है। मतलब अगर आप कोई भी ऐसा लॉ बनाता है स्टेट तो उसका ज्यूडिशियल रिव्यू हो सकता है। आपसे पूछा जा सकता है भैया ज्यूडिशियल रिव्यू ये किस आर्टिकल के तहत आ सकता है, तो ये है कौन सा आर्टिकल, आर्टिकल थर्टीन ज्यूडिशियल रिव्यू। और ज्यूडिशियल रिव्यू जाएगा तो किसके किसके पास जाएगा, आर्टिकल ट्वेंटी सॉरी थर्टी टू के तहत सुप्रीम कोर्ट और high court में आर्टिकल टू ट्वेंटी सिक्स के तहत। ये दोनों ही कोर्ट किसी भी लॉ को, ऐसा जो लॉ है जो फंडामेंटल के से नहीं मतलब मेल खाता है, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कर सकता है। बाकी तो हम लोग देख ही चुके हैं चौदह वाला इक्वलिटी बिफोर लॉ, ठीक है। अच्छा ये कुछ कुछ एक्सेप्शन मैंने लिख दिए हैं, कई बार ये इंपॉर्टेंट है। ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जहां पे आर्टिकल थर्टी वन सी आता है, थर्टी वन सी मतलब कि मान लीजिए डीपीएसपी के लिए कोई चीज़ यहाँ पे इंप्लीमेंट करनी है। डीपीएसपी क्या होता है, directive principle of state policy, जो राज्य को करना चाहिए अपने नागरिकों के लिए, उसके लिए कोई स्कीम स्कीम बनाई मान लीजिए, तो यहाँ पे अगर अगर थर्टी वन सी आएगा तो आर्टिकल फोर्टीन जाएगा, ठीक है। फिर आर्टिकल फिफ्टीन वाला है कि भैया कोई भी भेदभाव नहीं हो सकता है रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर, लेकिन एक्सेप्शन तो होते ही हैं, जैसे ओबीसी वाला उनको ट्वेंटी सेवन परसेंट और प्लस वो सब जो चीज़ें हैं। और ईबीसी वाले में अगर आप देखेंगे इकोनॉमिकली बैकवर्ड कास्ट, ओबीसी वाला कौन से अमेंडमेंट से है, नाइन्टी थर्ड वाले से, ईबीसी वाला वन हंड्रेड थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, ठीक है। फिर अगर आप देखेंगे सोलह वाला क्या है, सोलह मतलब एक्सेप्शन तो हर जगह डिटेल में हम लोग आगे देखेंगे। सोलह में ये इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी है, सत्रह में मैंने बताया था अनटचेबिलिटी है। अच्छा एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अनटचेबिलिटी को कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन और एक्ट में कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है। एक्ट जो एक पर, वो प्रोटेक्शन ऑफ सिविल लिबर्टी वाला एक्ट है, कहीं भी अनटचेबिलिटी को डिफाइन नहीं किया गया है। एबोल्यूशन ऑफ टाइटल अठारह वाला है, उन्नीस वाला मैंने बताया था आपको, छह टाइप की फ्रीडम याद है।
पहले इसमें सात थी, फिर वो forty four article forty four amendment आया नाइन्टी एट वाला, और उसको जो है सेवेंटी एट वाला हटा दिया गया उसमें जो राइट टू प्रॉपर्टी। अब क्या है वो थ्री हंड्रेड ए के तहत वो क्या है, एक लीगल राइट है, ध्यान रखना, पार्ट बारह में है ये, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे कन्विक्शन वाला मैंने बताया ट्वेंटी, फिर ये ट्वेंटी वन वाला ये लाइफ और पर्सनल लिबर्टी। देखिए बाकी ये सब मैं बता चुका हूँ आपको अभी। अब देखिए फंडामेंटल राइट को जो है इस लिमिटेड कौन करते हैं, लिमिट कौन करते हैं, मतलब इस पे जो है किसी तरह से रिस्ट्रिक्शन कौन लगाते हैं, एक thirty one A, thirty one B और thirty one C. Thirty one D को तो ख़त्म ही कर दिया गया है। थर्टी वन ए का क्या कहता है भैया, कोई एक्विजिशन करना है, कुछ संपदा ग्रहण करनी, लैंड वैंड एक्विजिशन करना है, तो वो वाले लॉ इसमें डाल दिए जाते हैं थर्टी वन ए में। थर्टी वन बी आपने सुना ही होगा, नाइन शेड्यूल में डाल दिए जाते हैं। कोई भी कुछ कुछ एक्ट है अगर उनको जो है अलग रखना होता है कि किसी तरह कोई कोर्ट कुकू ना करे तो वो आपको नाइन शेड्यूल में कर देते हैं, हालांकि उस पर भी हो सकता है, ठीक है। और थर्टी वन सी वाला क्या है कि कोई डीपीएसपी अगर उससे रिलेटेड कोई स्कीम या लॉ बनाना होता है तो थर्टी वन सी में कर देते हैं। ये तीन और ध्यान रखिएगा। देखिए थर्टी थ्री वाला क्या है कि फंडामेंटल राइट कई तरह से यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड होते हैं जो भी ये फोर्सेज वाले लोग हैं, armed forces, paramilitary, police forces, intelligence agency और ये सब इनके रिस्ट्रिक्टेड होते हैं। तो आपके जो फोर्सेज वाले कौन से, अगर उनके कोई फंडामेंटल राइट यहाँ पे लिमिटेड किए जा रहे हैं तो थर्टी थ्री वाला हो गया फोर्स वाला, थर्टी फोर मतलब मार्शल लॉ, मार्शल लॉ आज तक लगा तो है नहीं तो इसलिए कुछ पता नहीं है। थर्टी फाइव मतलब कि भैया इसको बनाएगा कौन फंडामेंटल राइट को, अगर कोई भी चीज़ यहाँ पे करनी है, मतलब ज़्यादातर तो वैसे ही अपने आप इन्फोर्सेबल है। मान लीजिए कोई ऐसा है कि उसको इन्फोर्स करना पड़े तो सिर्फ पार्लियामेंट कर सकती है, ध्यान रखना, स्टेट लेजिस्लेचर नहीं कर सकते हैं क्योंकि यूनिफॉर्मिटी लानी है पूरे इंडिया। ये कुछ और इंपॉर्टेंट fact है, जैसे फंडामेंटल राइट जो है वो निगेटिव होते हैं क्योंकि स्टेट पर रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं, सिंपल बात है। और डीपीएसपी पॉजिटिव होते हैं क्योंकि स्टेट से बोलते हैं भैया करो, काम करो यार, काम करो, इंप्लीमेंट करो उसको। फिर ये फंडामेंटल राइट भैया क्या है, ये जस्टिसेबल है, मतलब आप कोर्ट जा सकते हो अगर इनको वायलेट कर दिया जाए। डीपीएसपी में ऐसा कुछ नहीं है, डीपीएसपी में जो लिखा है ये नहीं कि आप जो है उसको आ, ये इंप्लीमेंट कराने के लिए मुंह उठा के तुरंत कोर्ट में चले गए। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। पॉलिटिकल डेमोक्रेसी कौन इंश्योर करता है, फंडामेंटल राइट। और सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी कौन इंश्योर करता है, डीपीएसपी। ये आ चुका है क्वेश्चन, ध्यान रखना, लीगल सेंक्शन है ये फंडामेंटल राइट के, और ये डीपीएसपी के मोरल और पॉलिटिकल के भैया करना चाहिए। फिर ये क्या फंडामेंटल राइट जो है वेलफेयर के प्रमोट करते हैं इंडिविजुअल का, और ये क्या करते हैं, ये कम्युनिटी का करते हैं डीपीएसपी, ठीक है। फंडामेंटल के लिए तो ऑलरेडी वो जो है वो उसके लिए कोई लॉ नहीं चाहिए होता है ज़्यादातर के लिए, लेकिन डीपीएसपी को इम्प्लीमेंट करने के लिए लॉ चाहिए होता है, ठीक है, ऑटोमेटिकली इन्फोर्स नहीं होता।